गुड इवनिंग सभी को, मेरा नाम है मनोज कुमार और आप लोग बने हुए हैं MANOJ ACADEMY के साथ। दोस्तों जैसे कि आप सभी को पता है कि शाम को 9 बजे आपकी सीडीपी की क्लास स्टार्ट हो चुकी है, है ना। तो मेरे प्यारे साथियों, कल मैंने आप लोगों को कराया था एरिक्सन का सिद्धांत, तो वो वाला एक वीडियो अगर जिन लोगों ने नहीं देखी है तो वो जाएंगे प्ले लिस्ट में, ठीक है। तो उसकी प्ले लिस्ट मैंने अलग से बना दी है, आप लोग जाइएगा वहाँ से वीडियो को देख सकते हैं। बहुत ही बेहतरीन तरीके से आप लोगों को चीज़ें समझ में आएंगी। और आज की वीडियो जो है वो बहुत ही खास है, क्योंकि आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं व्यक्तित्व की, यानी कि Personality को हम लोग आ, समझने वाले हैं कि Personality क्या होती है। अलग-अलग मनोवैज्ञानिकों ने कितने प्रकार से Personality को आ, बताया है, ठीक है। दोस्तों ये आपके आ, नोट्स बने हुए हैं मेरे द्वारा, बहुत ही बेहतरीन नोट्स मिलेंगे आपको। एक एक चीज़ें आपकी जो है बहुत ही सोच समझ कर बता बनाई गई हैं और एनसीईआरटी किताब की जो नोट्स रहते हैं वो आपको यहाँ पर प्रोवाइड कराए जाते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले आप लोगों का कर्तव्य ये होगा, जो भी लोग जुड़ चुके हैं सबको गुड इवनिंग है और नाम किसी का लिया नहीं जाएगा, इतना ध्यान दीजिएगा। आप लोग कॉपी पेन लेकर बैठिएगा और मेन मेन इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है वो आप लोग लिखते रहिएगा। तो सबसे पहला काम आपका क्या है, वीडियो को शेयर करना है। ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। चलेगा तो हम लोग बात करेंगे व्यक्तित्व की, यानी कि Personality की बात हम लोग करेंगे यहाँ पर, Personality. तो व्यक्तित्व लैटिन भाषा के पर्सोना शब्द से मिलकर बना है। किससे बना है? पहला प्रश्न आपका बोला जाता है कि भैया कि व्यक्तित्व जो है वो किस भाषा से मिलकर बना है, यानी कि लैटिन भाषा के पर्सोना से मिलकर बना है, जिसका अर्थ होता है बाहरी आवरण, नकली चेहरा, नकाब या मास्क। देखिए जैसे कि मैं आप लोगों को पिक्चर में दिखा सकता हूँ, यहाँ पर ये व्यक्ति हैं दोस्तों, यहाँ पर मास्क लिए बैठे हैं, है ना। मास्क नहीं, ये आपका नकली चेहरा। तो जैसे कि दोस्तों कुछ व्यक्ति आप लोगों को दिखाई देते होंगे कि वो आपके जो है ना सामने बहुत बड़ाई करते हैं, बहुत अच्छी अच्छी बातें करेंगे आपके सामने, और जैसे ही आप लोग जाते हैं तो वो क्या है ना बुराई करने लगते हैं कि ये तो बहुत गंदा व्यक्ति है, मतलब पीठ पीछे छुरा घोंपना, है ना। कुछ व्यक्ति ऐसे होते हैं कि नहीं होते हैं भाई? कुछ व्यक्ति हम लोगों को क्या दिखाई देते हैं, मैं सिंपल लैंग्वेज में आपको बता देता हूँ। जैसे हम लोग देखिएगा मार्केट में जाते हैं, ठीक है, मार्केट में गए या हम लोग कहीं घूमने जाते हैं तो हम लोगों को अनेक अनेक प्रकार के व्यक्ति दिखाई देते हैं। तो ऐसा कुछ नहीं है कि भी जिसने अच्छे कपड़े पहन रखे हैं उसका व्यक्तित्व अच्छा होगा, ऐसा थोड़ी ना होगा भैया। जिसने अच्छे कपड़े पहन रखे हैं उसका व्यक्तित्व खराब भी हो सकता है। खराब कैसे हो सकता है भाई, वो तो पता लगेगा जब हम लोग उससे बात करेंगे, है ना। क्या पता बात करते हुए जहर उगल रहा हो, क्यों हो सकता है ना। तो वो जैसे हम लोग कपड़ों को देखकर उसका व्यक्तित्व का पता नहीं लगा सकते, इतना ध्यान दीजिएगा। प्राचीन समय में, यानी कि जो बाह्य, जो पहला समय था, बाह्य रूप के आधार पर व्यक्तित्व परिभाषित किया जाता था। जैसे मैंने अभी आपको बताया था कि भाई उसके जो कपड़े हैं, कपड़े कितने अच्छे पहन रखे हो, टाई वाई लगा रखी है कि नहीं लगा रखी है, है ना, उसको देखकर कहते हैं कि हाँ भाई व्यक्तित्व बहुत अच्छा, भाई इसका Personality अच्छी दिख रही है। भाई वो Personality पहले कही जाती थी, लेकिन आज के युग में उसको हम लोग Personality नहीं कहेंगे डियर। लेकिन आज परिभाषा बदल चुकी है, जैसे कि आप लोग पढ़ चुके हैं। वर्तमान समय में बाह्य व आंतरिक गुणों के समावेश को व्यक्तित्व कहा जाता है। देखिएगा, उसके बाहरी कपड़े वगैरह तो देखे जाते हैं, यानी कि उसकी बॉडी लैंग्वेज देखी जाती है, लेकिन जो उसके आंतरिक गुण है, उसकी बात करने का तरीका क्या है, उसको भी तो देखा जाता है भाई। ठीक, क्लियर हो गया आपका। चलिए अभी मैं परिभाषा दिखा देता हूँ, कुछ परिभाषाएं आपको दिखा देता हूँ, आप लोग स्क्रीनशॉट ले लेना, बाद में लिख लेना चाहें। देखिए, डेसियल के अनुसार परिभाषा है कि व्यक्तित्व व्यक्ति के सभी व्यवहारों का वह समायोजित संकलन है जो उसके सहयोगी में स्पष्ट रूप से दिखलाई दे। अभी देखिएगा, एल्पर्ट ने कहा है कि व्यक्तित्व व्यक्ति में उन मनोदैहिक अवस्थाओं का गत्यात्मक संगठन है जिसके आधार पर व्यक्ति अपने परिवेश के साथ समायोजन स्थापित करता है। यानी कि दोस्तों, हम लोग अपनी परिवेश में जो है जो समायोजन कर लेते हैं, क्योंकि मान लीजिएगा दोस्तों आप अभी क्या हैं, यूपी में रहते हैं, है ना, और समायोजन के बारे में बता रहा हूँ मैं आपको, लेकिन आप लोग जो है कहाँ चले जाते हैं, तमिलनाडु चले जाते हैं, या आप लोग जो है उत्तराखंड चले जाते हैं, या आप लोग जो है जम्मू कश्मीर चले जाते हैं, तो वहाँ का एनवायरनमेंट भी अलग होगा, वहाँ पर रहने का तरीका भी अलग होगा। तो अगर आप लोग वहाँ पर अपने आप को ढाल लेते हो तो वही तो आपका समायोजन होता है। चलेगा, तो मैंने क्या कहा था, इसकी स्क्रीनशॉट ले लेना आप लोग यहाँ पर जो परिभाषाएं हैं, क्योंकि परिभाषाएं तो आपको दो बार पढ़नी पड़ेंगी तभी आप लोगों के आंसर सटीक जाएंगे। ड्रेवर बोले हैं कि दैहिक, मानसिक और नैतिक और सामाजिक गुणों के गतिशील और सुसंगठित गठन के लिए, संगठन के लिए व्यक्तित्व शब्द का प्रयोग किया जाता है। वुडवर्थ महोदय कहते हैं कि देखिएगा, ये वाली जो परिभाषाओं वाला पॉइंट है आपको थोड़ा बोरिंग लगेगा, लेकिन मैं पढ़कर बता रहा हूँ आपको, लेकिन आगे आपका बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं, जाना मत बिल्कुल भी, आप लोग रुके रहिएगा। व्यक्तिगत के या व्यक्तित्व के व्यवहार की एक समग्र विशेषता ही व्यक्तित्व है। चलो इंपॉर्टेंट वाली परिभाषा मैं आपको बता देता हूँ, आलपोर्ट की परिभाषा इंपॉर्टेंट है। व्यक्तित्व का संबंध मनुष्य की उन शारीरिक और आंतरिक वृत्तियों से है जिसके आधार पर व्यक्ति अपने वातावरण के साथ समायोजन स्थापित करता है। तो अब हम लोग बात करेंगे व्यक्तित्व का वर्गीकरण। देखो ये आपका यहाँ से इंपॉर्टेंट फैक्टर स्टार्ट हो जाता है। तो व्यक्तित्व का वर्गीकरण जो हम लोग करने वाले हैं, पहले करने वाले हैं हम लोग पाश्चात्य दृष्टिकोण से। तो हेडिंग डालिए आप लोग यहाँ पर पाश्चात्य दृष्टिकोण। तो पाश्चात्य दृष्टिकोण में दोस्तों ये जो क्रैसमर है, देखो क्रैसमर आप लोगों को कहीं लिखा हुआ मिल जाएगा, कहीं पर आप लोगों को क्रैचमर भी लिखा हुआ मिल जाएगा। तो क्रैसमर के अकॉर्डिंग क्या है, इन्होंने जो है व्यक्तित्व का पहला वर्गीकरण किया। ध्यान दीजिएगा, इन्होंने व्यक्तित्व का, क्रैशमर ने शारीरिक संरचना के आधार पर, वेरी वेरी नाइस है ना, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट भी, क्रैशमर ने संरचना, शारीरिक संरचना के आधार पर व्यक्तित्व का पहला वर्गीकरण किया। इसको इन्होंने चार भागों में डिवाइड किया। कितने? चार भागों में डिवाइड किया। अब देखिए चार भाग कौन से थे।
पहला भाग था दोस्तों स्थूलकाय, स्थूलकाय पहला भाग, यानी कि ये जो व्यक्ति होते हैं वो नाटे व्यक्ति होते हैं, पिकनिक वाले व्यक्ति होते हैं। दूसरा है सुडौलकाय, ये आपके खिलाड़ी प्रवृत्ति यानी कि एथलेटिक, एथलेटिक वाले व्यक्ति होते हैं। तीसरा होता है क्षीणकाय, दुर्बल शरीर वाले, एस्थेनिक इनको कहा जाता है। एक होता है आपका मिश्रित काय, यानी कि मिले जुले, डिस्प्लास्टिक इसको कहा जाता है। तो इनके बारे में थोड़ा डिटेल में हम लोग जान लेते हैं। पहले हम लोग बात करेंगे, ठीक है। मैंने तो वैसे ज़्यादा डिटेल में जानने की आवश्यकता नहीं, मैंने क्या कहा कि नाटे व्यक्ति क्या होते हैं, छोटे जो नाटे व्यक्ति होते हैं वो स्थूलकाय व्यक्ति होते हैं, ठीक है। और सुडौलकाय व्यक्ति हो जाए खिलाड़ी प्रवृत्ति के, यानी दोस्तों इनका शरीर क्या होता है, आ, मतलब मजबूत शरीर होता है, इनमें कोई दिक्कत नहीं होती, हट्टे खट्टे होते हैं, ऐसे मान के चलेगा। दुर्बल शरीर वाले होते हैं, आपका मतलब शरीर थोड़ा कमज़ोर होता है। और मिले जुले यानी कि इनमें क्या होता है थोड़ा सा आ, मतलब मीडियम टाइप, ऐसे बोल सकते हैं आप लोग यहाँ पे, ठीक है। अभी हम लोग बात करेंगे शरीर रचना सिद्धांत। शरीर रचना सिद्धांत, शारीरिक संरचना के आधार पर दूसरा वर्गीकरण। दोस्तों दो प्रश्न बनेंगे, पहला किसने किया था मैंने अभी आपको बताया, फिर से बता दूं देखिएगा। पहला किया था दोस्तों क्रैचमर ने, क्रैचमर ने किया था पहला। दूसरा किसने किया था? दूसरा वर्गीकरण सेल्डन के आधार पर किया गया, ठीक है। इस सिद्धांत के प्रवर्तक सेल्डन थे। इन्होंने शारीरिक गठन व शारीरिक संरचना के आधार पर व्यक्तित्व की व्याख्या करने का प्रयास किया, है ना। यह शरीर रचना व व्यक्तित्व के गुणों के बीच घनिष्ठ संबंध मानते हैं। इन्होंने शारीरिक गठन के आधार पर व्यक्तित्व को तीन भागों में डिवाइड किया। देखो पहला होगा गोल, गोलाकृति, गोलाकृति, आयताकृति और लंबाकृति। देखिएगा जैसे कि मैं यहाँ पर पहला वाला बता दिखा बता रहा हूँ यहाँ पर, और आपको पिक्चर भी दिख रही होगी। पहला होता है गोलाकृति प्राय वाले व्यक्ति, है ना। मतलब ये वाले जो व्यक्ति होते हैं ना, इनको बस भोजन मिलता रहे, ठीक है। कुछ लोग अपनी क्लास में भी होंगे, उनको बस भोजन से बहुत पसंद करते होंगे, है ना। आराम करना पसंद करते हैं कि यार खाया पिया आराम से सो जाओ, कोई मतलब नहीं है, है ना। शौकीन मिजाज के होते हैं वो, ठीक है। परंपरा परंपरावादी होते हैं, जो पहले से चली हुई आ रही हैं चीज़ें, सहनशील भी होते हैं वैसे वो। सामाजिक तथा हंसमुख प्रकृति वाले व्यक्ति होते हैं, जिनको कहते हैं हम लोग गोलाकृति, ठीक है। सामाजिक रहते हैं और ये हंसमुख रहते हैं, ठीक है। देखो जैसे कैसे कितना खा रहा है अभी, नीचे नूडल्स रखे हैं, अभी बर्गर रखा है, मतलब ठूंस रहा है पूरा का पूरा, है ना। चलिएगा दोस्तों, वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक जरूर कीजिएगा। दूसरा मैं आप लोगों को यहाँ पर बता देता हूँ कि आयताकृति वाले, है ना दोस्तों, ये जो होते हैं प्राय रोमांचिक या रोमांच प्रिय होते हैं। रोमांच दोस्तों माउंटेन ड्यू पढ़ी देखी होगी आप लोगों ने, ऐड देखा ना कि माउंटेन ड्यू, है ना, खतरे के आगे जीत है, सॉरी डर के आगे जीत है। क्या बोला है? डर के आगे जीत है, तो उसमें दिखाया जाता है बिल्कुल रोमांच तरीके से। तो ऐसे व्यक्ति रोमांचित व्यक्ति होते हैं, प्रभुत्ववादी होते हैं, जोशीले होते हैं बिल्कुल, और उद्देश्य से केंद्रित होते हैं। क्रोधी प्रवृत्ति के भी होते हैं, इनको गुस्सा भी बहुत ज़्यादा आता है। आपको गुस्सा आता है किसी को? आता है ना? चलिए गुस्से को शांत करेंगे, क्योंकि हम लोग टीचिंग में अब आ गए हैं, तो गुस्से को हम लोग ख़त्म करेंगे। एक होते हैं लंबाकृति वाले व्यक्ति, यानी कि गुमसुम व्यक्ति रहते हैं, एकांत में रहते हैं। जैसे कि ये देखो किताब पढ़ने कहाँ पर आई है मैडम, देख लो, कोई मतलब है कोई इस जगह किताब पढ़ने का, है ना? यहाँ पर किताब पढ़ने आई है मैडम जी। तो ये एकांत प्रिय व्यक्ति होते हैं, इनकी नी, नींद भी कम होती है, है ना, थक जाते हैं जल्दी, थोड़ा काम करते हैं। तो ये जो होता है निष्ठुर प्रकृति के व्यक्ति होते हैं। निष्ठुर का मतलब समझ रहे हैं आप लोग, यहाँ पर देखिएगा, मतलब दूसरों से अगर वो बात करेंगे ना तो थोड़ा सा मतलब एक व्यवहार इनका थोड़ा सा अच्छा नहीं रहता, अगर मैं कहूँ तो सिंपल वर्डों में, ठीक चलेगा। तो आगे बढ़ते हैं, अगला देखिए क्या होता है हमारा फोर्थ नंबर। अच्छा तीन थे आपके यहाँ पर, ओके। देखिएगा अगला था आपका स्वभाव के आधार पर सेल्डन द्वारा स्वभाव का वर्गीकृत। तो ये जो देखिएगा पहला था, एक सेल्डन के आधार पर है पहला। पहले व्यक्ति होते हैं विसेरोटोनिक, दूसरे होते हैं सोमोटोटोनिक, तीसरे होते हैं सेरिब्रोटोनिक। तो जो पहला वाला है ये जो है बिल्कुल मस्त मौला व्यक्ति होते हैं, आराम से भाई, जैसे खाना पीना पसंद किया, मजा लिया इन्होंने, ठीक है, आराम पसंद करते हैं, प्रेम पसंद करते हैं, तो ये वाले व्यक्ति बढ़िया होते हैं वैसे तो, है ना। दूसरे देखिएगा कर्मठ होते हैं, लेकिन ये अलग-अलग सबकी परिभाषाएं हैं, ऐसे हम लोग नहीं कह सकते कि ये सही होते हैं या वो सही होते हैं। अगर हम लोग एक को ही सही मानेंगे तो बाकी का क्या होगा भैया, है ना भाई, दुनिया तो इसी का नाम है ना। तो दूसरे जो होते हैं दोस्तों ये कर्मठ व्यक्ति होते हैं, शक्तिशाली होते हैं, साहसी होते हैं, स्पष्ट भाषी होते हैं, अधिकार प्रिय होते हैं, यानी कि वो अपनी बात जो है स्पष्ट रूप से रखते हैं सबके सामने। तीसरे जो होते हैं आपके ये हैरान होते हैं, बिल्कुल मैं परेशान हो गया यार, दुखी होते हैं बेचारे, संकोची स्वभाव के होते हैं, शर्मीले स्वभाव के। देखिए शर्मीले स्वभाव का जैसे ये है, ठीक है, तो ये शर्मीले स्वभाव को देखो, लड़की तो बेचारी कितनी हंस रही है यहाँ पर इसको देखकर लड़के को, तो ये लड़का बेचारा शर्मा रहा है बेचारा, दूसरा जो है एडजस्टमेंट कर रहा है इसमें, ठीक है। <laughs> तो ये दोस्तों शर्मीले स्वभाव के व्यक्ति हैं, ठीक है, क्या हैं शर्मीले स्वभाव के व्यक्ति ये होते हैं आपके, ठीक है। अपनी मतलब अपनी वो किसी से बात करने में भी झिझक महसूस करते हैं, यार कुछ कहना दे मुझे, है ना। जैसे टीचर से देखिए ऐसा होता था, मैं भी दोस्तों स्वभाव था शर्मीला था। एक्चुअली क्या होता है दोस्तों, अगर हम लोग टीचर से, ये फ़ोन है, टीचर से भी हम लोग फ़ोन पर बात नहीं कर सकते, मतलब शर्म आएगी हम लोगों को, ऐसा लगेगा कि और मतलब दिल धक धक करने लगेगा, ठीक है। तो इस संकोच को निकालना है मेरे प्यारे साथियों, संकोची नहीं बनना आपको, आपको क्या बनना है मेरे प्यारे साथियों, बहिर्मुखी बनना आपको। तो अब हम लोग बात करेंगे हिप्पोक्रेटस का वर्गीकरण। ध्यान दीजिएगा, हिप्पोक्रेटस का वर्गीकरण क्लियर है? चलिए क्लियर क्या होगा अभी तो मैंने समझाया नहीं आपको। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आ रही हो तो आप लोग प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। नोट्स बनाने में काफ़ी टाइम लगता है, ठीक है, क्योंकि आपको जैसे ये नोट्स मैं आपको करा रहा हूँ, किताब में आपको ऐसे नोट्स एक जगह नहीं मिलेंगे, अलग-अलग किताब से यहाँ पर एडजस्ट किए गए हैं।
तो पहले होते हैं देखिए द्रव्य स्वभाव के आधार पर कफ प्रवृत्ति वाले व्यक्ति होते हैं, कफ प्रवृत्ति वाले, यानी कि ये व्यक्ति जो कफ, कफ प्रवृत्ति, मतलब इसको हम लोग कैसे याद कर सकते हैं, कफ, कफ कब होती है दोस्तों, जब खांसी होती है ना, इसको याद कर सकते हैं ट्रिक से। देखो कफ, कफ यानी कि खांसी, ऐसे हम लोग याद करेंगे। तो जब खांसी होती है तो हम लोग जो है ना सुस्त पड़ जाता है शरीर हमारा, हमारा शरीर सुस्त पड़ जाता है, खांसते खांसते शरीर परेशान हो जाता है, तो स्वभाव भी चिड़चिड़ा हो जाता है इससे। दोस्तों जब कोई बात करता है ना तो खांसी तो हो रही है उसको, है ना, शरीर तो दुख चुका उसका, तो उसको गुस्सा आएगा, यानी कि संवेगात्मक रूप से जो है वो कमज़ोर हो जाएगा। भाई जब खांसी खांसते खांसते बहुत देर हो जाएगी, है ना, तो क्या हो जाएगा दोस्तों, उसका शरीर दर्द करने लगेगा, तो वो शारीरिक रूप से जो है वो शक्तिशाली में मतलब कम हो जाता है, वो कहने का मतलब है। तो समझ गए आप कफ प्रवृत्ति वाले को, ट्रिक बढ़िया है ना आपकी ये समझने की, बिल्कुल सही है। अब देखिए काले पित्त वाले कैसे करेंगे, काले पित्त वाले, काले पित्त वाले दोस्तों मैं इसको एक चीज़ से रिलेट करूंगा, एक चीज़ से रिलेट करूं दोस्तों, कोई भी बुरा नहीं मानेंगे यहाँ पर दोस्तों, मैं लड़कियों के ऊपर चुटकुले सुनाता रहता हूँ, लड़कों के ऊपर चुटकुले सुनाता रहता हूँ। तो ये मैं आपको केवल और केवल क्या समझा रहा हूँ, केवल समझाने के लिए कह रहा हूँ, डोंट माइंड, मैं पहले ही बोल रहा हूँ, ठीक है। तो दोस्तों काले, तो एक लड़का काला था, मैंने कहा काले पित्त वाले, तो एक लड़का काला था, वो सोचता था कि यार शादी, मतलब उसकी शादी नहीं हो पा रही थी। तो जब शादी नहीं हो पा रही, क्योंकि क्यों नहीं हो पा रही उसकी शादी, क्योंकि वो काला था। तो भैया काला था और शादी नहीं हो पा रही थी, तो बेचारा निराश रह जाता था यार यार अभी भी देख रहे आए थे मना कर गए कि भाई ये तो काला ज़्यादा है, ठीक है, तो ये निराश हो जाता था। भाई जब निराश हो जाता था तो उसका शरीर भी काम नहीं करता था, वो मतलब, मतलब इस तरह से टूला टूला रहता था कि बस शक्तिहीन हो गया। भाई जब शादी नहीं हो पा रही बेचारा दुखी हो गया, वो शारीरिक और संवेगात्मक रूप से वो कमज़ोर पड़ गया। तो ऐसे याद कर सकते हैं आप लोग, ठीक है। तो काले पित्त यानी कि काला व्यक्ति, शादी नहीं हो रही थी उसकी, तो भैया वो निराश रह कर रहता था, है ना, उसका शक्ति शक्तिहीन हो गया। शक्तिहीन क्यों हो गया? क्योंकि भाई जब मानसिक रूप से शारीरिक मानसिक रूप से कोई व्यक्ति टूट जाता है तो उसका मन नहीं करता किसी काम को करने के लिए। समझ में आ गया। एक होता आपका पीले पित्त वाले, पीले पित्त वाले, पीले पित्त वाले। दोस्तों पीले को हम लोग कैसे याद करेंगे? दोस्तों पहले हम लोग इसको ऐसे याद करेंगे, जब आप लोग किताब पढ़ते हैं तो आप लोग हाईलाइटर लेकर रखते हैं, ज़्यादातर हाईलाइटर कैसा होता है आपका, पीला होता है, तो उसको जो अच्छा होता है ना तो उसको क्या कर देते हैं आप लोग, हाईलाइट कर देते हैं। जैसे मैंने हाईलाइट कर रखा है यहाँ पर पीले पित्त वाले। तो शारीरिक व संवेगात्मक रूप से स्थिर व संतुलित होते हैं, यानी कि जो प्रश्न आपका बेस्ट होता है उसको ही तो आप लोग हाईलाइट करते हो, तो जो संतुलित प्रश्न होता है उसको तो हाईलाइट करते हो, है ना, करते हो ना करते हो, तो यही आपका आंसर हो जाता है, ठीक है। समझ में आ गया तीनों के बारे में, ट्रिक मस्त है कि नहीं है? चलेगा। अधिक रुधिर वाले, अधिक रुधिर वाले, अधिक रुधिर वाले, यहाँ पर लिखा गया है रुधिर मीन्स होता है आपका आ, मतलब आ, जो हमारा खून होता है, तो संवेगात्मक रूप से सशक्त परंतु कमजोर होते हैं। दोस्तों अधिक रुधिर वाले, तो इसको हम लोग कैसे याद कर सकते हैं, कैसे याद करेंगे भाई? एक व्यक्ति में खून ज़्यादा है, खून ज़्यादा है व्यक्ति में, ठीक है, तो वो क्या कहता है कि भैया मार दूंगा, फोड़ दूंगा, तोड़ दूंगा किसी को। जब मतलब जब आप लोग देखे होंगे कि बड़े बुजुर्ग ये कहते हैं कि यार गर्म खून है, है ना, खून ज़्यादा हो रहा है इसमें, और तो इसको समझा लो, वो लड़ाई वड़ाई किसी से ना कर ले, ठीक है। तो वो संवेगात्मक रूप से जो सशक्त भी है, लेकिन दोस्तों अगर लड़ाई करेगा ना तो लड़ाई वो अच्छे से नहीं कर पाएगा, यानी कि कमज़ोर है, लेकिन वो तो थोड़ा सा इसको रिलेट करना पड़ेगा आपको। वैसे रिलेट तो ज़्यादा इससे हो नहीं रहा है वैसे, बट समझाने के लिए मैंने आपको बता दिया है। तो ट्रिक कैसी रही दोस्तों आप बताइएगा। चलिएगा आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो अब हम लोग बात करेंगे समाजशास्त्री के आधार पर वर्गीकरण, ठीक है, समाजशास्त्री के आधार पर वर्गीकरण। देखिए स्पेंगर के अनुसार जो है इन्होंने छह भागों में डिवाइड किया था। सैद्धांतिक प्रवृत्ति वाले, मतलब सिद्धांत अपने रखते थे, सिंपल, इसके बारे में ज़्यादा समझाऊंगा, ये आपका बिल्कुल सिंपल ही है। एक दूसरा होगा सामाजिक प्रवृत्ति वाले, सामाजिक रूप से, राजनीतिक रूप से, कलात्मक। कलात्मक क्या होता है दोस्तों, जो आपके जो है वो जैसे कि कला, कला के रूप में गाना गाना, सिंग है ना, और तबला बजाना और बांसुरी, मतलब बहुत चीज़ें होती हैं आपकी इसमें। और आर्थिक प्रवृत्ति वाले और धार्मिक प्रवृत्ति वाले, तो ये आपके छः हो गए, इनका स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप लोग, ठीक। चलिए जल्दी से करते हैं हम लोग, आगे चलते हैं। जुंग के अकॉर्डिंग दोस्तों मैंने आपको सभी को पता है इनके बारे में, ज़्यादा दिक्कत करने, करने की आवश्यकता नहीं है आपको। तो युंग द्वारा किया गया वर्गीकरण सबसे पहले प्रसिद्ध माना जाता है। तो V I Q, V I Q यानी कि वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो इन्होंने वैज्ञानिक आधार पर वर्गीकरण किया, इनके तीन प्रकार बताए, अंतर्मुखी व्यक्तित्व, बहिर्मुखी और बहिर्मुखी। तीनों के बारे में पता है, समझाने की आवश्यकता तो ना पड़ेगी, देखो समझा देता हूँ फिर भी। अंतर्मुखी व्यक्तित्व वो होते हैं जो झेप जाते हैं आराम से, संकोची स्वभाव के होते हैं, आदर्शवादी होते हैं, और वे जो है ना अपने विचारों को स्पष्ट रूप से व्यक्त नहीं कर पाते किसी के सामने। यानी उनको डर लगता है यार कि यार मैं बोल दूंगा तो कैसे हो जाएगा, कहीं मेरी बात का आ, मैं गलत तो नहीं बोल पाऊंगा, आ, मतलब बोलते समय वो कांप कांपने लगते हैं। वो सोचते हैं कि यार आ, कि मैं गलत हूँ यहाँ पर, मेरी भाषा कैसी है, मैं दिखने में कैसा हूँ, ऐसा वो सोचने लगते हैं। देखिए पढ़ने में वो अधिक रुचि लेते हैं। क्यों? पढ़ने में क्या उनका ध्यान जो बस पढ़ने में रहता है कि किसी से दूसरे से कोई मतलब ही नहीं है, तो कुछ ना कुछ तो करेगा बेचारा, ठीक है, चलेगा। दूसरा होता है बहिर्मुखी व्यक्तित्व। बहिर्मुखी व्यक्तित्व को कैसे समझ सकते हैं हम लोग? तो ये जो है ना सामाजिक कार्यों में विशेष रुचि लेते हैं। समाज में मान लीजिएगा आप गाँव में मेला लग रहा है, सबसे आगे वही रहेगा, ठीक है। गाँव में किसी चीज़ के लिए चंदा इकट्ठा हो रहा है, सबसे पहले आगे वही रहेगा, ठीक है। तो बहुत अच्छे काम करता है, मेल जोल वाले व्यक्ति होते हैं ये। अपने विचारों को जो ना सबके समक्ष रख सकते हैं। मान लीजिए दोस्तों दस व्यक्ति हैं, दस व्यक्ति बैठे हैं, तो अंतर्मुखी वाला जो है ना दस व्यक्ति के बीच में अपनी बात नहीं रख सकता, लेकिन ये जो बहिर्मुखी वाला है वो सौ व्यक्तियों के बीच में भी अपनी बात रख सकता है, ठीक है, चलेगा।
आत्मविश्वास इनका चरम सीमा पर रहता है, चरम चरम सीमा पर। तो इसके बाद होगा उभयमुखी। उभयमुखी व्यक्तित्व यानी कि इन दोनों में दोनों प्रकार के गुण पाए जाते हैं वो, लेकिन देखिएगा अंतर्मुखी भी होते हैं। जैसे एक व्यक्ति अच्छा बोलने वाला और लिखने वाला है किंतु एकांत में कार्य करना चाहता है, यानी कि जो उभयमुखी वाला होता है वो परिस्थिति के अकॉर्डिंग अपने आप को बदलता रहता है। भारतीय दृष्टिकोण से बहुत बढ़िया प्रश्न है आपका दोस्तों, इसको भी ट्रिक से समझा देता हूं मैं आपको। देखिएगा सतोगुणी, रजोगुणी, तमोगुणी। दोस्तों रजो सतोगुणी, सत, सत से हो गया सतयुग, सत से हो गया सतयुग, सत से हो गया सत्संग। अब जो सत्संग में जाते हैं कैसे कपड़े पहनते हैं? सफ़ेद कपड़े पहनते हैं, है ना। तो ये आपके सफ़ेद हैं, तो सफ़ेद यानी कि सतोगुणी सफ़ेद, ये ईश्वर में विश्वास रखते हैं, ठीक है। सत्संग वाले तो ईश्वर में विश्वास ज़्यादा रखते हैं, आप सभी को पता ही होगा, ठीक है। एक होते हैं रजोगुण, तो रजोगुणी वाले होते हैं दोस्तों लाल, लाल, लाल भी कह सकते हैं इनके आगे हम लोग। सतोगुणी कैसे होते हैं दोस्तों? लाल होते हैं, तो ये लाल कपड़े पहनते हैं और ये कर्म में विश्वास रखते हैं, ठीक है। राजा कैसे कैसे कपड़े पहनता था? रजोगुणी यानी कि राजा कैसे कपड़े पहनते थे? लाल कपड़े, चमकदार कपड़े, तो ये कर्म में विश्वास रखते हैं। एक होते हैं तमोगुणी, तमोगुणी होते हैं काले, काले, काले पित्त वाले, है ना। तो काले कैसे दोस्तों? ऐसे कह सकते हो भैया, जो काला व्यक्ति होता है ज़्यादा धूप में रहता है तो काला हो जाता है, है ना। तो ये जो होते हैं बेचारे सुख प्राप्ति करना चाहते हैं, विलासी प्रवृत्ति के होते हैं, ठीक, चलेगा। ये भारतीय दृष्टिकोण से आप लोगों को समझा दिया है मैंने आपको। और मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पर प्यारे साथियों, आधुनिक दृष्टिकोण से वर्गीकरण, आधुनिक दृष्टिकोण से वर्गीकरण। एक भावुक होते हैं जो कि जल्दी से भावुक हो जाते हैं, एक कर्मशील होते हैं अपने कर्म में विश्वास रखते हैं, एक विचारशील होते हैं जो हर कार्य को विचार करने वाला होता है। देखिए मैं आगे क्लास तो नहीं कराऊंगा, केवल आपको क्या लिखा हुआ है, व्यक्तित्व विकास को प्रभावित करने वाले कारक। ये बहुत सारे कारक हैं, देखो एक एक को मैंने डिफाइन किया है। तो अगर आप लोगों को दोस्तों इन इसकी पीडीएफ चाहिएगी, पीडीएफ आपको फ्री दी जाएगी, आपसे कोई भी पैसा नहीं लिया जाएगा। तो आप पीडीएफ ज्वाइन करने के लिए दोस्तों आप कहाँ ज्वाइन करेंगे? MANOJ ACADEMY ज्वाइन कर लेना। MANOJ ACADEMY टेलीग्राम पर सर्च करना है आपको, टेलीग्राम पर MANOJ ACADEMY सर्च कर लेना, वहाँ पर ज्वाइन कर लेना, ठीक है। क्लास कैसी लगी आपको मुझे बताइएगा, और मेरे प्यारे साथियों जो भी टॉपिक पर आप लोग वीडियो चाहते हैं कमेंट सेक्शन में बताइए। Thank you so much, bye bye.